नए वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।
रंग बिरंगे फूलों की झूमे रे डालियां, काली काली अखियों की छलके रे प्यालियां।
रंग बिरंगे फूलों के झूमे रे डालियां, काली काली अखियों की झलके रे प्यारियां।
तू प्यारे का तार तोड़ कहाँ चला रे, ऐसी प्यारी दुनिया को छोड़ कहाँ चला रे।
रंग बिरंगे फूलों के झूमे रे डालियां।
आ हा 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 हा।
हाँ, जीवन है कागज का टुकड़ा, बूंद पड़े घुल जाता। माटी का तन सुन मेरे मन, माटी में मिल जाता, माटी में मिल जाता। रंग बिरंगे फूलों को पूजा में डाल के, काली काली अखियों का दीपक उजाल के, राधा संग कान्हा का रास जहाँ चला रे, इस झूठी दुनिया को छोड़ वहाँ चला रे।
रंग बिरंगे फूलों के झूमे रे डालियां।
आ।
जाओगे तो जाना सकोगे बैरागी चोरी चोरी, बाहों का बंधन पलकों का पहरा, चितवन की होगी डोरी। चम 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 के रे कानों में बालियां, जगमग जगमग दम के रे मन में दीवालियां। तू प्यारे का तार तोड़ कहाँ चला रे, ऐसी प्यारी दुनिया को छोड़ कहाँ चला रे।
रंग बिरंगे फूलों के झूमे रे डालियां।
जिसका प्रेम प्रभु से लागा, भाग है उसका जागा। जिसको रूप मिला है उसका, उसने सब कुछ त्यागा, उसने सब कुछ त्यागा। छक छक पीऊं मैं तो राम रस प्यालियां, श्याम के भजन में बजाऊं मैं तो तालियां। राधा संग कान्हा का रास जहाँ चला रे, इस झूठी दुनिया को छोड़ वहाँ चला रे।
रंग बिरंगे फूलों की झूमे रे डालियां, काली काली अखियों के छलके रे प्यारियां। तू प्यार का तोड़ तोड़ कहाँ चला रे, ऐसी प्यारी दुनिया को छोड़ कहाँ चला रे।
ओ राधा संग कान्हा का रास जहाँ चला रे, इस झूठी दुनिया को छोड़ वहाँ चला रे।
ऐसी प्यारी दुनिया को छोड़ कहाँ चला रे,
इस झूठी दुनिया को छोड़ वहाँ चला रे।
ठहरो योगी, मैं हार गई, मुझे भी अपने साथ ले चलो।
ठहरो, किसके साथ जा रही हो? और मेरे घर में घुसाने वाला तू कौन है?
मगर मैं आपसे पूछती हूँ कि आप कौन हैं?
ओ, तो बात यहां तक बढ़ चुकी है कि तू अपने पति को भी नहीं पहचान सकती। ये सब तेरे ही करतूत है, मैं तुम्हें जान से मार डालूंगा।
इस लड़के को मेरे सामने फंसाया गया है, अगर इसको किसी ने हाथ लगाया तो भस्म कर दूंगा। आओ बेटा, आओ। रघु बेटा, अब तुम अपने घर जाओ।
आपने मेरा नाम कैसे जाना?
सबके प्रभाव से मैं सब कुछ जान सकता हूं।
तो मुझे हरि दर्शन का मार्ग दिखाइए।
हरि दर्शन के लिए संन्यास लेना पड़ता है।
वो तो मैं ले चुका हूं।
संन्यास के नियम के अनुसार तुम्हें एक बार अपनी पत्नी से मिलकर आना चाहिए।
क्यों?
स्नेह और संन्यास की टक्कर में संन्यास की जीत होगी तो मैं तुम्हें हरि दर्शन का रास्ता बताऊंगा।
आपके प्रभाव से मैं विजयी बनकर आऊंगा।
सुनो, संन्यास लेने की अनुमति तुम्हें अपनी पत्नी से ही लेनी पड़ेगी।
आपके आशीर्वाद चाहिए।
मेरा सब कुछ लूट गया है चाची, अब मैं किसके सहारे जीऊं?
भगवान पर भरोसा रखो बेटी, रघु अगर जीवित है तो एक ना एक दिन अवश्य आएगा।
वो अब आ चुका। घर बार और मान मर्यादा पर बट्टा लगाने के बाद रघु कौन सा मुंह लेकर गांव में आएगा?
अन्नपूर्णा, अन्नपूर्णा,
ये तो उन्हीं की आवाज। स्वामी।
<laughs> गंगाधर जी, अच्छा तमाशा है।
तू हमारी इज्जत लेने क्यों आया है?
मैं तो किसी की इज्जत लेने नहीं आया, मैं सिर्फ अपनी पत्नी से कुछ मांगने आया हूं। अन्नपूर्णा,
कहिए स्वामी, मैं आपको अपना सर्वस्व देने को तैयार हूँ।
तुम मुझे हरि दर्शन के लिए संन्यास धारण करने की अनुमति दो।
संन्यास?
हाँ।
नहीं नहीं, मेरा संसार
संसार बनाने वाले पर छोड़ दो।
मेरा सुख,
मेरे सुख को अपना सुख समझो।
मेरा सहारा,
सहारा प्रभु का स्वीकार कर लो।
प्रभु का। नहीं नहीं, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता।
तुम्हारा वचन?
वचन? हाँ, मैं अपने वचन का पालन करने को तैयार हूँ। आप संन्यास तो ले सकते हैं।
तुम मुझे अपनी अनुमति की कोई निशानी दे सकती हो?
ये लीजिए, शादी के प्रथम दिन दी हुई निशानी।
अन्नपूर्णा।
धन्य धन्य भारत की नारी, तेरी अजब कहानी, होठों पर मुस्कान है तेरे, नैनों में है पानी। पति को दे फूलों की माला, स्वयं जलाए ज्वाला, उन्हें पिलाए अमृत और खुद पिए जहर का प्याला। ये त्याग और तप तेरे, मानव को मोह से फेरे। सांझ सवेरे सबको घेरे, इनसे न कोई बचे रे। ये है janam janam ke phere.
Janam janam ke phere, janam janam ke phere.
Janam janam ke phere
Raghu का पीछा करो और रास्ते में ही उसे खत्म कर दो। जाओ।
गुरुदेव, गुरुदेव, किसको ढूंढ रहे हो? आपने गुरुदेव को देखा? वो पौ फटते ही आते हैं और फौरन चले जाते हैं। अच्छा, तो आज की रात मैं यहीं ठहरूंगा।
अब इस बेचारे का क्या करना है?
देखिए, संन्यास या श्रृंगार, इनमें से इसे क्या पसंद आता है उस पर सब आधार है।
स्वामी, मुझे छोड़ के न जाइए, मुझे छोड़ के न जाइए स्वामी।
अन्नपूर्णा,
रघु का क्या हुआ? मार डाला। लाश पानी में फेंक दी। सबूत?
ये रघु के कपड़े सरकार।
शाबाश, कांटा निकल गया, बाकी रहा
गुलाब।
गुलाब के फूल जैसी मेरी बच्ची का जीवन बर्बाद करके आखिर तुम करना क्या चाहती हो?
मैं अन्नपूर्णा की दूसरी शादी किशन के साथ करना चाहता हूं।
तो फिर मैं भी किसी दूसरे के साथ शादी करके चली जाती हूँ।
क्या बकती हो? मेरे होते हुए तुम दूसरी शादी कैसे कर सकती हो?
और मेरे पति के होते हुए आप मेरी दूसरी शादी कैसे कर सकते हैं?
कर सकते हैं, क्योंकि तुम्हारा पति जीवित नहीं, उसने आत्महत्या की है।
आत्महत्या?
हाँ, सबूत में ये है उसके कपड़े।
स्वामी।
शाबाश किशन, अब तुम सीधे कृष्णपुरी के महाराज के पास चले जाओ और जाकर कह दो कि अन्नपूर्णा का पति मर चुका है, ताकि तुम्हें वो विवाह की आज्ञा दे दे।
धन्यवाद।
बेटी, किशन झूठा है, किसी और के कपड़े उठा लाया होगा। अब वो राजा के पास जा रहा है। क्यों? विवाह की अनुमति लेने।
तो फिर मैं भी वहां जाऊंगी।
ठीक है, जाने का इंतजाम मैं किए देती हूँ।
भगवान की पूजा के लिए थोड़े फूल मिलेंगे?
हाँ, क्यों नहीं, दाम निकालो।
जी, दाम तो मेरे पास नहीं है।
तो फूल भी नहीं है।
ये तो भगवान का मंदिर है, यहाँ किसी तरह का व्यापार नहीं होना चाहिए।
यहाँ तुम्हारा नहीं, महाराज का हुक्म चलता है।
ऐसा हुक्म देना महाराज की भूल है।
क्या बात है? कौन महाराज की गलती निकाल रहा है?
अगर प्रभु के मंदिर को व्यापार का स्थान बनाने की आपने आज्ञा दी है तो वो आपकी भी भूल है।
चुप रहो, महाराज का अपमान कर रहा है। सैनिकों, गिरफ्तार कर लो इसे।
तुम्हारी पत्नी जिंदा नहीं है? हाँ महाराज, और अन्नपूर्णा के पति रघु की भी मृत्यु हो चुकी है। अन्नपूर्णा की शादी गंगाधर मुझसे करना चाहते हैं, केवल आपकी आज्ञा चाहिए महाराज। महामंत्री, इस बात का पूरा पता लगाइए।
जैसी आज्ञा महाराज। आज दो कैदियों का फैसला भी करना है।
हाजिर कीजिए उन्हें।
सैनिक।
तुम्हारा नाम?
राधा।
तुम्हारा कोई है?
मेरे पति हैं।
उनका नाम?
राधा का और कौन हो सकता है? किशन।
वो इस समय कहाँ है?
महाराज, यह औरत पागल है और इसलिए ही पकड़ी गई।
छोड़ दो इसे। दूसरे कैदी का नाम?
मुझे रघु कहते हैं।
रघु, तुम्हारा कोई सगा संबंधी है?
दुनिया में किसी का कोई नहीं।
तुम एक प्रभु भक्त होकर राज आज्ञा के विरुद्ध बोले, ये तुमने अच्छा नहीं किया। फिर भी ये तुम्हारा पहला अपराध है, इसलिए तुम्हें मुक्त किया जाता है। जाओ,
महाराज, फिर मेरी विनती।
पूरी जांच करने के बाद स्वीकार की जाएगी।
धन्यवाद।
ठहरो, जाते कहाँ हो?
तुम यहाँ?
हाँ मैं।
लेकिन तुम भी।
घबरा क्यों रहे हो? चलो महाराज के पास। महाराज, इस आदमी के खिलाफ मेरी एक शिकायत है।
कौन हो तुम? क्या नाम है तुम्हारा?
अन्नपूर्णा।
क्या कहना चाहती हो?
इसने जो कुछ भी कहा है सब झूठ है। मेरे पति जिंदा है।
तुम्हारे पति का नाम रघु तो नहीं?
हाँ महाराज, वही मेरे पति हैं। क्या वो यहाँ आए थे?
हाँ, और वो अभी अभी यहां से गए।
अभी अभी यहाँ से गए।
ठहरो, तुम्हारे पति की खोज की जाएगी। किशन, दूसरी बार अगर झूठ बोले तो तुम्हें कड़ी से कड़ी सजा दी जाएगी।
अरे रघु, तेरी पत्नी तो राजा के महलों में मौज कर रही है और तू मंगता बनकर यहाँ भटक रहा है। तेरी जगह मैं होता तो डूब मरता।
मैं तो कभी का डूब चुका हूं, लेकिन प्रभु की भक्ति।
रघु, तुम्हें महाराज ने बुलाया है, चलो। काम, इससे पहले कि रघु राजा के पास पहुंच जाए, तुम राजा के हृदय में पहुंच जाओ।
अन्नपूर्णा जैसे सुंदर फूल को मैं अपनी क्यों न बना लूं? वो मेरी होगी, मैं उसे अपनी महारानी बनाऊंगा।
रघु आ गए महाराज।
अब मुझे रघु की जरूरत नहीं, उसे कहीं ले जाकर खत्म कर दो।
ये आप क्या कह रहे हैं महाराज?
ठीक है, जाओ।
अन्नपूर्णा।
महाराज, मेरे पति का कुछ पता चला?
राजमहल में खड़ी होकर रास्ते में ठोकर खाते हुए अपने पति की चिंता क्यों करती हो?
महाराज, आपकी आंखें
तुम्हें महारानी की तरह देखने की इच्छा कर रही हैं।
आपका मन
तुम्हें देखकर विचलित हो जाए। ये दोष तुम्हारी सुंदरता का है।
समझी तो तुम भी वासना से भरे हुए जहरीले नाग हो।
इसीलिए तो तुम्हारे नागिन जैसे केस देखकर मैं आकर्षित हुआ हूं।
छोड़ दो मुझे।
मुझे नैनों के तीर से घायल करके तुम कहीं नहीं जा सकती।
छोड़ दो, छोड़ दो मुझे, नहीं तो यही तीर तेरी मौत का कारण बन जाएगा। हट जाओ।
मुरली गांव में अफवाह फैला दो कि अन्नपूर्णा राजा के साथ रहकर चरित्र भ्रष्ट हो गई है।
जी,
फैला दी जाएगी।
गंगाधर के कानों तक भी ये बात पहुंचानी पड़ेगी।
पहुंचा दी जाएगी।
जानते हो, अन्नपूर्णा राजा के यहाँ रह के भ्रष्ट हो गई है।
सुना तुमने, अन्नपूर्णा पतिता हो गई है।
अरे मैं तो जानता ही था कि वो झूठी है। कौन झूठी है?
तुम्हारी भतीजी।
क्या बकती हो?
अरे सारा गांव कहता है वो पतिता है।
ठहरो, तुम मेरे घर में नहीं जा सकती, तुम पतिता हो।
नहीं, मैं पतिता नहीं हूँ।
निकल जाओ।
चाचा जी,
मैं तुम्हारा मुंह देखना नहीं चाहता।
अरे ऐसी पापिन का मुंह देखे तो सारा दिन खराब हो जावे। सच है, गांव को कलंक लगाने वाली वो पतिता है।
नहीं नहीं, मैं पतिता नहीं हूँ, मैं पतिता नहीं, मैं
अरे एक बार नहीं हजार बार पतिता।
पतिता को नहीं आने देना चाहिए। अरे ये तो पापी नहीं है। अब मैं क्या करूं? इस दुनिया में मेरा कोई स्थान नहीं, इस दुनिया में मेरा कोई स्थान नहीं। मैं कहाँ जाऊं, क्या करूं? अरे ये तो मैं ही हूँ। हाँ, तू ही है। स्त्री का एक ही स्वरूप जो सृष्टि की उत्पत्ति से आज तक पीड़ित होता आ रहा है, जिसे अबला समझ के बल से दबा दिया जाता है, जिसकी सुंदरता और कोमलता को खिलौना समझ के खेला जाता है। जानती हो? जानती हूँ, लेकिन जानकर भी कुछ नहीं कर सकती। आप ही बताइए मैं क्या करूं? इस गंदे और कमीने समाज का सामना कर।
दुनिया में स्त्री का स्थान ऊंचा कर और ये दिखा दे कि जब तक स्त्री जाति पर अत्याचार किया जाएगा तब तक मानव जीवन के उद्धार का कोई रास्ता नहीं खुल सकता। पर मैं अकेली क्या कर सकती हूँ? मेरे पति भी मेरे साथ नहीं है और समाज कहता है कि मैं विधवा हूँ। पर तू मानती है कि तू विधवा है? नहीं, हरगिज नहीं। तो श्रद्धा रख, तुम्हारा पति जिंदा है और इसी श्रद्धा से वापस लौट जा। जाओ, वापस लौट जा। मेरे पति जिंदा है, मैं समाज से कहूंगी, मैं समाज से कहूंगी मेरे पति जिंदा है।
आत्मा की ये आवाज है।
जरा सामने तो आओ छलिए, छुप छुप छलने में क्या राज है। यूं छुप ना सकेगा परमात्मा, मेरी आत्मा की ये आवाज है।
जरा सामने तो आओ छलिए, छुप छुप छलने में क्या राज है। यूं छुप ना सकेगा परमात्मा, मेरी आत्मा की ये आवाज है। जरा सामने तो आओ छलिए,
हम तुम्हें चाहें तुम नहीं चाहो, ऐसा कभी ना हो सकता। हम तुम्हें चाहें तुम नहीं चाहो, ऐसा कभी ना हो सकता। पिता अपने बालक से बिछड़ के सुख से कभी ना सो सकता। हमें डरने की जग में क्या बात है, जब हाथ में तिहारे मेरी लाज है। यूं छुप ना सकेगा परमात्मा, मेरी आत्मा की ये आवाज है।
जरा सामने तो आओ छलिए।
प्रेम की है ये आग सजन जो इधर उठे और उधर लगे। प्रेम की है ये आग सजन जो इधर उठे और उधर लगे। प्यार का है ये तार पिया जो इधर सजे और उधर बजे। तेरी प्रीत पे बड़ा हमें नाज है, मेरे सर का तू ही रे सरताज है। यूं छुप ना सकेगा परमात्मा, मेरी आत्मा की ये आवाज है।
जरा सामने तो आओ छलिए, छुप छुप छलने में क्या राज है। यूं छुप ना सकेगा परमात्मा, मेरी आत्मा की ये आवाज है। जरा सामने तो आओ छलिए।
ऐसी ही और सदाबहार फिल्में और गाने देखने के लिए आज ही डाउनलोड करें shemaroo मी और सब्सक्राइब करें क्लासिक पैक।